हेलो फ्रेंड्स वेल्कम टू इग्जाम बारियर्स आज हम लोग बात करेंगे 15 सितंबर 2030 के करेंट एफियर्स की जिसमें हम मोस्ट इंपोर्टेंट करेंट एफियर्स के कुछ कोश्चन को डिसकस करेंगे इंजीनियर्स डे किस दिन मनाया जाता है तो याद रखेंगे 15 सितंबर को मनाया जाता है नेक्स कोशन है लक्षमी कुमारी चूड़ावत बाल साहित पुरुषकार ये किस व्यक्ति को दिया गया तो दियान रखेंगे अदवयत जिन्द नाम की एक देखती हैं ये पुरुषकार इनको दिया गया ये साहित के छेतर में पुरुषकार दिया जाता है जो छोटे बच्चे होते हैं वो अपना साहित लेखते हैं तो उसके छेतर में बच्चों को दिया जाता है ठीक है इसके ब भारत में किस देश के साथ, ठीक है, WTO, मतलब Bird Trade Organization, पोल्टरी बिवाद को निप्टाने का निड़ना लिया है, ठीक है, तो वो कौन सा देश है, अमेरिका के साथ, भारत अमेरिका के साथ, पोल्टरी बिवाद को निप्टाने के लिए अब राजी हुआ है, मतलब निड़ना लिया गया है, तो अब यह जो है, विवाद था, वो गद, समाप्त हो जाएगा, नेक्स है, ऐस्टेलिया में भारत के नए उच्चा युक्त काऊन बने, ठीक है, तो इस समय गोपाल बागले, ठीक, गोपाल बागले को और भारत का नया उच्चा युक्त, न्युक्त किया अगला कोश्चन देखेंगे अगला है एसिया कप में सरवाधिक विकट लेने वाला भारती गेंदवाज कौन है? तो रवेंद्र जडेजा जो है वो भारती गेंदवाज हैं और इन्होंने एसिया कप में सबसे जाधा विकर लेने का रिकॉर्ड अपने नाम किया है अभी हाल ही में Asia कब चल रहा है जो कि भारत और सिलंका में इसका आयोजन किया जा रहा है इस बार ठीक है अगला देखेंगे किस कंपनी को Safety Innovation Award 2023 से सम्मानित किया गया ठीक है तो RITES Limited इसको अभी Safety Innovation Award 2023 से सम्मानित किया गया सभी questions बहुत ही important है आपके सभी exams के लिए वीडियो को share और like जरूर कर देए अगला देखेंगे Amazon की AWS ने Cloud Technology की छमताओं को बढ़ाने के लिए किस के साथ सम्झाओता किया तो अभी Amazon ने इस रो के साथ एक सम्झाओता किया है जिसमें ये AWS के Cloud Technology की छमताओं को बढ़ाएगा बंडे में 10,000 रन पूरे करने वाले दूसरे सबसे तेज खिलाडी कौन बने तो वो अभी रोहित सर्मा बने ठीक है रोहित सर्मा बने है और यहाँ पर एक question और important हो जाता है अगर आप से पूछा जाए कि ODI में सबसे कम पारियों में 13,000 रन पूरे करने वाले खिलाडी कौ 2023 टाइम हंडेड नेक्स्ट की सूची में सामिल किया गया भारती महीला की लाड़ी है हर्मन पृत कौर तो इनको अभी टाइम हंडेड नेक्स्ट की सूची में सामिल किया गया है ठीक अगला question देखेंगे सितंबर 2023 में 23 चैंपियंशिप 2023 का आयोजन कहां किया जा रहा है मत मेकसिको में 2023 यानि सितंबर 2023 में 23 अधाजी चैंपियंशिप का आयोजन जो हो रहा है वो कहां मेकसिको में हो रहा है मैकसिको की अगर राजधानी आपसे पूछी जाती है तो वो मैकसिको सिटी है ठीक है आगे कोशन देखते हैं आगे है जामिया, मिलिया, इसलामिया की कुलपती और प्रतिष्ठित पदमश्रीश प्राप्त करता प्रोफेसर नजमा अक्तर को अकादमी छेतर के किस पुरुषकार से सम्मानित किया गया तो इन्हें भी Lifetime Achievement Award दिया गया यह जामिया, मिलिया, इसलामिया की जो विश्य विद्याले है उसकी कुलपती है और यह पदमश्रीश से भी सम्मानित है अब देखिए कुछ important चीजें जो कि 14 सितंबर 2000 देश से related हैं हम उनको भी discuss कर लेते हैं 14 सितंबर को आपको पता है हिंदी दिवस मनाया जाता है हम 14 सितंबर को क्या मनाते हैं रास्टी हिंदी दिवस मनाते हैं 14 सितंबर को हम लोग रास्टी हिंदी दिवस मनाते हैं हिंदी भाशा दिवस मनाते हैं रास्टी रूप से तो इस चीज को याद रखेंगे 14 सितंबर को हिंदी दिवश मनाया जाता है अगर आप से पूछा जाता है कि दुनिया में सबसे ज़्यादा काउंसी लेंगविज बोली जाती है तो आप कहेंगे मंदारिन बोली जाती है जो की चाइना की दूसरी इंगलिश है और तीसरे नंबर पर हमारी हिंदी है चलिए आगे बढ़ते हैं और देखते हैं 14 सितंबर से जुड़े important questions हाल ही में कहां दुनिया का सबसे उचे fighter airfield का निर्मान किया गया तो आपको पता है अगर आप से पूछा जाए दुनिया का सबसे उचाई परिस्थित्य या सबसे उचा युद्ध शेत्र कहां है वो भारत में है और भारत के कहां पर लद्धाक में है तो यहां पर भी लद्धाक के नियोमा यहां पर fighter airfield का निर्मान किया गया दुनिया का सबसे उचा है लद्धाक की राजधानी तो आपको पता होगी ले है और अगर लद्धाक के आप से पूछी जाते है गवर्नर तो आप बताएंगे BD मिश रहा है ठीक है नेक्स देखेगे हाल ही में किसने ICC पुरुस ODI ranking में प्रथम इस्थान हासिल किया ठीक है तो ODI ranking में अभी हाल ही में Australia ने क्या किया है प्रथम इस्थान हासिल किया है ठीक है तो अभी हमने पीछे इसी वीडियो में डिसकस किया था Australia में भारत के नए उच्चा युक्त बने हैं वो कौन बने हैं comment box में mention क्या दिए next देखेंगे हिंदी डिवस हर साल किस दिन मनाय जाता है ये राष्टी हिंदी डिवस है ठीक है और अगर विश्व हिंदी डिवस कहेंगे तो वो जनवरी को मनाया जाता है जन्वरी में मनाया جाता है किस टीम ने इसको जीता है तो वह जौर्जिया की टीम ने इसको जीता अभी हम लोगों ने इसी वीडियो में डिसकस किया था कि विश्व तिरंदाजी चल रही है विश्व तिरंदाजी चेंपियंशिप चल रही है कहां मैक्सिको में उसी में प्रतमेश जावकर ने कौन सा पदक जीता रजत पदक अभी जीता है तो ये कौन है प्रतमेश जावकर है और इन्होंने रजत पदक जीता है ठीक आगे चलते हैं और आगे देखेंगे किस सहर में UIDAI ने Global Fintech FAST 2023 का आयोजन किया तो अभी मुंबई में UIDAI ने क्या किया है Global Fintech FAST 2023 का आयोजन किया है नेक्स कोशन को देखेंगे नेक्स कोशन में है हाल ही में सितंबर 2023 में उत्तर प्रदेश की Greater Noida इस्थित बुद्ध International Formula 1 सरकिट में पहली बार किसका आयोजन किया जाएगा तो Moto G Race का आयोजन इसी में किया जाएगा उत्तर प्रदेश की Greater Noida में इस्थित एक International Formula 1 सरकिट है यह भारत का एक मात्र Formula 1 सरकिट है नेक्स देखेंगे सुब्रतो कप अंतराष्टी फुटवाल टूनामेंट काउन से सहर में आयोजन किया जाएगा तो अभी बैंगलूरू में क्या किया जाएगा सुब्रतो कप अंतराष्टी फुटवाल टूनामेंट का आयोजन किया जाएगा यह यह क्या करेगा इमेजबानी करेगा अजीत निनन अभी इनका निधन हो गया तो यह एक प्रशिद्ध कार्टूनिस्ट थे यह कार्टून के लिए प्रशिद्ध थे कार्टूनिस्ट थे तो यह अभी इनका निधन हो गया है अगला कोशन देखते हैं और अगला है किस राज्य ने मुख्य मंतरी लाडली बहना आगास योजना लॉंच की तो याद रखेंगे मुख्य मंतरी लाडली बहना योजना आए या मुख्य मंतरी लाडली बहना आवास योजना आए दोनों ही मध्य प्रदेश ने किये हैं सिवराज सिंग चौहान है कि अगला है किस राज ने मौब लिंचिंग पीडित मुला योजना स्टार्टकित तो मर्ति प्रदेश ने यह जुजना भी अभी प्रया इस्ट की मैश्टीत मौब लिंचिंग पीड़ीत जाते हैं और उनका अपना जन और धन दोनों की निहानी भी होती है लोगों को, तो ऐसे लोगों का एक लिस्ट बना के और उनको मुआफजा दिया जाएगा, तो ये योजना मध्य प्रदेश ने स्टार्ट की, तो ये 14 और 15 सितंबर के important current affairs थे जिनको हमने आज discuss किया, आप इस वीडियो को share जरूर करें, important चीजें हैं, सभी exams के लिए, मिलते हैं फिर किसी वीडियो में कुछ और important current affairs के साथ, तब तक के लिए, thank you, take care.